हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। Welcome to JCK channel Jyotika. मैं Jyotika अगेन आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत करती हूँ। जो मेरे साथ नए लोग जुड़े हैं उनका भी, और जो पुराने लोग हैं मेरे जो यूट्यूब फैमिली मेम्बर्स में उनका भी तहे दिल से स्वागत करती हूँ। तो आज मेरा वीडियो काफ़ी ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि जो आज का कलेक्शन है वो मेरे लिए नहीं है, मेरे बेटे के लिए है, दर्शित के लिए। आप उसके शॉर्ट्स वीडियो देखते हैं, कुछ एक वीडियो मैंने उसके अपलोड किए हैं जो बचपन के वीडियोज़ हैं, मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं, वो मैंने शॉर्ट्स में भी, यूट्यूब शॉर्ट्स में भी डाले हुए हैं। तो उसके लिए मैंने कुछ क्लॉथ मंगाए थे। मैंने सोचा Meesho पे काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी मतलब डिज़ाइन में दिख रहे थे, आ, उसके क्लॉथिंग जो है मैंने सर्च किए तो उसी उसी के जो ऑप्शन काफ़ी ज़्यादा आते जा रहे थे, तो मुझे लगा कि मुझे मंगाना चाहिए, देखना चाहिए क्वालिटी। जब मेरे पास आ गए तो मैंने सोचा क्यों ना इसका वीडियो शूट किया जाए। टोटल जो है सिक्स पेयर ऑफ ड्रेसेस मैंने उसके लिए ऑर्डर की थी। उसके लिए ट्राई ऑन हॉल में शूट कर चुकी हूँ कल। काफ़ी मुश्किल से उसने जो है वो शूट किया। नहीं मम्मा मैं थक गया हूँ, थक गया हूँ करके बहुत ज़्यादा मुश्किल से उसने सारे जो क्लॉथ पहन के छोटे छोटे से वीडियो जो है वो शूट करवाया है, कुछ फ़ोटो क्लिक करवाया है, जो कि मैं जो भी ड्रेस दिखाऊंगी उसके साथ यहाँ पे साइड में क्लिप डालती रहूँगी। सभी ड्रेसेस जो है वो काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल है, फोर हंड्रेड के अंदर की भी है, कोई भी ड्रेस फोर हंड्रेड से ऊपर नहीं है। मैंने कोई भी फोर हंड्रेड के ऊपर नहीं पे किया है। I think three sixty two जो है वो हाई पे है मेरा। अगर कुछ कोई ड्रेस ज़्यादा की होगी तो उसके साथ उसका प्राइस लिख दूंगी, बट मुझे याद है कि फोर हंड्रेड के अंदर की ही सारी ड्रेसेस थी। तो उसके अकॉर्डिंग क्वालिटी भी देखना था, क्योंकि जो नॉर्मली मार्केट में जाते हैं तो वहाँ पे तो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली मैं उसकी ड्रेसेस लाती हूँ, तो उसके अकॉर्डिंग क्वालिटी देखना तो, तो आइए फटाफट से कलेक्शन देखना स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले जो है मेरे चैनल पे चल रहा है मेरा थर्ड गिव अवे। अगर आपने उसमें अब तक पार्टिसिपेट नहीं किया है तो यहाँ पे थंबनेल लगा रही हूँ जिसमें मैंने गिव अवे अनाउंस किया है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, आई बटन पे भी वो वीडियो मिल जाएगा। ये वीडियो पूरा देखने के बाद आप उस वीडियो को देख सकते हो, छोटे छोटे रूल्स समझ कर मेरे गिव अवे में पार्टिसिपेट कर सकते हैं आप लोग। एंड साथ ही बहुत छोटे छोटे से रूल्स हैं। मेरे चैनल पे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आपको इनवाइट करना है, वो आके आपका नाम लिखेंगे कि आपने उन्हें इनवाइट किया है, इसके थ्रू ही आप विनर्स विनर बन सकते हैं। टोटल फोर विनर्स रहेंगे। ईच विनर को मैं जो है टू फिफ्टी के अंदर की ज्वेलरी दूंगी। आप अपने पसंद की ज्वेलरी ऑर्डर कर सकते हैं, बता सकते हैं मुझे कि मुझे ये वाली ज्वेलरी चाहिए, वो मैं आप लोगों को एज अ गिफ्ट दूंगी।
और जो इसका रिज़ल्ट है वो 15 अप्रैल के बाद मैं अनाउंस करूँगी। 15 अप्रैल अप्रैल के बाद कभी भी आपको रिज़ल्ट मिल सकता है, तो उसके लिए आपके आपको मेरे साथ बने रहना पड़ेगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को हिट कीजिएगा ताकि आपको आने वाली जो भी वीडियोज़ है उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहे, ताकि आप कोई भी डिटेल जो है या कोई भी न्यूज़ मिस ना कर जाए। तो आइए फटाफट से कलेक्शन देखना स्टार्ट करते हैं। अच्छा, कलेक्शन <laughs> देखने से पहले एक बात और है, ये earrings जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे Meesho से ही है। मैंने इसका पूरा जो है वो कलेक्शन शेयर किया हुआ है, वीडियो ऑलरेडी चैनल पे अपलोड हो चुकी है, तो आपने नहीं देखी है तो इसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ ये जो ड्रेस है ये काफ़ी ज़्यादा सुंदर है, बहुत सुंदर पार्टी वेयर अनारकली गाउन या kurti बोल सकते हैं। इसका वीडियो भी ऑलरेडी चैनल पर आ चुका है। मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी ये वाली ड्रेस। कॉटन मटेरियल की है, कंफर्टेबल है, इसकी स्लीव्स भी काफ़ी ज़्यादा सुंदर है, एक अट्रैक्टिव ड्रेस है। तो इसका भी वीडियो देखना चाहे तो आप इसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, क्योंकि इसके साथ और भी मैंने ड्रेसेस जो है वो बताई हुई है वहाँ पे। तो फर्स्ट ड्रेस देखते हैं, ये कुछ इस तरह से है। ये वो पहन भी चुका है, जब ट्रायल हॉल किया उसके बाद मम्मा मुझे ये वाली ड्रेस पहनना है, तो ये पहन के ही वो पार्क में खेलने गया। काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। इसके मतलब एग्जैक्ट सबकी प्राइस मुझे याद नहीं है, बट I think इसके लिए मैंने 295 समथिंग पे किया है, तो उसके अकॉर्डिंग क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। कलर ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, स्क्रीन पे लगा दूंगी। तो आइए इसे ओपन करके देखते हैं। कुछ इस तरह से इसकी T- shirt मिलेगी। कलर बहुत ज़्यादा सुंदर है, pista green कलर में है। क्लॉथ मटेरियल भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। इस तरह से कॉटन या थोड़ा सा, हाँ कॉटन टाइप में ही है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, कंफर्टेबल है घर में पहनने के लिए भी और आप बाहर भी पहना सकते हैं। मतलब कलर अच्छा है इसको। और इस तरह से फुल स्लीव्स मिलेगी। मैंने अपने बेटे के लिए जो है वो फोर टू फाइव ईयर वाले क्लॉथ मंगाए, क्योंकि वो फोर ईयर का कंप्लीट हो चुका है, तो उसके हिसाब से सभी जो है वो फिट में काफ़ी ज़्यादा अच्छे आए हैं। इस पर कुछ इस तरह से एन वाई सी नाइस करके लिखा हुआ है, पीछे से प्लेन मिलेगी T- shirt. सोचा था उसी के साथ वीडियो शूट करती, बट वो स्कूल चला गया है, तो अब टाइम है तो थोड़ा उसका जो क्लोथिंग का है वो शूट कर ही लेती हूँ। इसके साथ ब्लैक कलर का जो है वो आपको pajama मिलेगा। इस पे भी यहाँ पे एक छोटा सा एन वाई सी नाइस करके लिखा हुआ है थोड़ा सा। इसकी भी क्वालिटी अच्छी है, मतलब प्राइस के अकॉर्डिंग जितना मैंने पे किया उसके अकॉर्डिंग इसकी क्वालिटी अच्छी है। घर में पहनने के लिए भी, डेली वेयर के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि समर में अभी फुल कपड़े भी सही रहते हैं। मतलब ये जो स्टार्टिंग की समर सीज़न है इसमें मच्छर वगैरह काफ़ी ज़्यादा होते हैं, तो बाहर ले जाएँ तो फुल पहना के ही ले जाए बच्चों को। और इसके बाद जो सेकंड बताने वाली हूँ वो मैं बताती हूँ, वो छोटा ही आ गया है। मैंने फोर टू फाइव ईयर वाला ही ऑर्डर किया था, बट यहाँ पे सबके इमेज लगा रही हूँ।
ये कुछ इस तरह से है, बट ये जो है वो वन टू टू ईयर वाला मुझे भेज दिया है, बट इसकी क्वालिटी तो आपको एटलीस्ट बता ही सकती हूँ। ये वो मैं नहीं पहन पाया। इस तरह से कॉटन मटेरियल का है T- shirt, इसमें भी कलर ऑप्शन मिल जाएंगे, स्लीव्स भी फुल मिलेगी। एंड जो आगे की तरफ जो है ये यहाँ पे बटन लगाई गई, ये जो है ये दिखने के लिए नहीं है, ये एक बड़ा सा पॉकेट ही है। ये दर्शित आ भी गया स्कूल से, इसकी छुट्टी हो गई है। हेलो बोलो।
हेलो।
है ना?
हाँ।
हाँ, अब आप हैंड वॉश वगैरह कराओ, ठीक है।
ठीक है।
के लिए नहीं है, ये पॉकेट ही बनी हुई है। इसका मटेरियल भी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है। पास से मटेरियल बताती हूँ ताकि आप लोग समझ पाए कि ये एग्जैक्ट कैसा रिसीव होगा आपको। तो इसकी क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। इसके साथ जो pajama या पैंट रिसीव होगा वो कुछ इस तरह से है। इसका कॉम्बिनेशन काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। I think मैं एक्सचेंज करा के उसके लिए बड़ा साइज़ ऑर्डर कर लूँगी कि बड़ा साइज़ ही मुझे चाहिए। तो फुली इलास्टिकेटेड आपको जो है पेंट मिलेगा। इसकी क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, कॉटन मटेरियल की है, थोड़ा कॉटन थोड़ा लाइक्रा टाइप में है। इस तरह से जो खींचने वाले जो थोड़े से कपड़े रहते हैं ना, वो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल रहते हैं बच्चों को। इसके बाद आप लोगों को दिखाने वाली हूँ सबसे ज़्यादा अफोर्डेबल, सबसे ज़्यादा सस्ते जो मैं ड्रेस है 175 ही मैंने इसके लिए पे किए हैं। यहाँ पे इमेज लगा रही हूँ, कलर ऑप्शन मिल जाएंगे। कुछ इस तरह से जो है T- shirt और एक पजामे का सेट है। ये भी अच्छा है, क्वालिटी प्राइस के अकॉर्डिंग काफ़ी ज़्यादा, मतलब प्राइस के अकॉर्डिंग अच्छी है, बट मुझे उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लगी। बट प्राइस के अकॉर्डिंग अगर आप देखें तो क्वालिटी अच्छी है। कुछ इस तरह से ये भी कॉटन मटेरियल की है। पास से मटेरियल बताती हूँ, कुछ इस तरह से है। इस पे यहाँ पे फिश टाइप में बनाई गई है, I love सी लिखा हुआ है एंड फिश बनाई हुई है। हाफ स्लीव मिलेगी। ये थोड़ा सा बड़ा पड़ा उसको, मतलब थोड़ा सा लूज़ है और I think ये धुलने के बाद और ज़्यादा फैल जाएगी। तो अगर आप इसे ऑर्डर करें तो एक साइज़ कम में ही ऑर्डर करें, क्योंकि ये है ना थोड़ा सा क्लॉथ मटेरियल ऐसा लग रहा है जैसे है ना फैल जाएगा थोड़ा और धुलने के बाद। इसके बाद इसके पैंट की बात करते हैं तो पैंट काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अगर आप डेली वेयर में पहनाना चाहें तो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट पैंट है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अंदर से कुछ इस तरह से है और फुल मिलेगा ये आपको।
मैंने एक्चुअली फुल ही मंगाए हैं क्योंकि है ना अभी इस टाइम के लिए फुल जो है वो काफ़ी ज़्यादा सही रहते हैं, मच्छर वगैरह नहीं काटते, पूरे हाथ और पैर दोनों ढक जाते हैं। तो ये है। इसके बाद जो देखते हैं ये जो है वो कुछ इस तरह से, इसमें भी कलर ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। इसका क्लॉथ मटेरियल जो है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, होजरी का है या किस चीज़ का है, बट बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। इस तरह से मैंने जो है वो sky blue type में शेड मंगाया हुआ है, फुल स्लीव्स मिलेगी, बहुत ज़्यादा सही है। इसमें जो है स्ट्रेचेबल भी काफ़ी ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा सही है। ये कार टाइप कार बनी हुई है, इसमें क्लासिक राइड लिखा हुआ है, कार क्लब लेजेंडरी। तो इस टाइप में ये T- shirt है, पीछे से बताती हूँ इसका क्लॉथ मटेरियल कैसा है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है थोड़ा सा आ, इस तरह से। अगर ये ऐसे सही नहीं दिख रहा होगा ना तो मैं इसका एक बैक कैमरे से पूरा अच्छे से पास से इसका क्लॉथ मटेरियल बता दूंगी, बट ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है, पहनने में कंफर्टेबल है, बिल्कुल भी गर्मी नहीं लगेगी। पूरी गर्मी भी अगर आप इसको पहनाएंगे ना तो भी ये गर्मी नहीं लगेगी, क्योंकि एक अच्छा सा सॉफ्ट सा कपड़ा है। इसके बाद इसके पेंट की बात करते हैं तो फुली इलास्टिकेटेड है, इसका भी मटेरियल काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, एकदम जेट ब्लैक में है, जेट ब्लैक टाइप में जो है कलर दिख रहा है इसका। उस सबसे पहले दिख रहा था उसका कलर थोड़ा सा फिर भी ब्लैक था, बट ये एकदम ब्लैक है। तो इस तरह से ये भी काफ़ी ज़्यादा खींचने वाला है। ये इस तरह से लाइक्रा टाइप में जो है फैब्रिक दिया हुआ है। सभी के फैब्रिक इसी तरह से है, है कॉटन मटेरियल में ही, बट थोड़ा सा लाइक्रा टच में है, एकदम कॉटन वैसा नहीं है जो अपने क्लॉथ रहते हैं ना थोड़ा कड़क टाइप में, वैसे नहीं है। बच्चों के अकॉर्डिंग काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट बनाए हुए हैं। इसके बाद बात करते हैं ये वाली ड्रेस, ये अच्छी लगी थी, मैंने सोचा कि बहुत ज़्यादा सस्ती दी हुई है इस टाइप की जैकेट वाली ड्रेस, तो ये क्या मतलब अच्छी सीरियसली रिसीव होगी कि नहीं होगी, बट ये अच्छी ही रिसीव हुई है। ये कुछ इस तरह से है। इसमें कलर कलर ऑप्शन मुझे याद नहीं है, बट ये वाला कलर अच्छा लग रहा था, दर्शित पे भी पहनने के बाद काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। कुछ इस तरह से जो है वो आपको शर्ट मिलेगी। जैकेट इसके इसकी स्लीव्स फुल है। ये भी ऐसा लग रहा था जैसे ओरिजिनल जो कोट पैंट आते हैं वैसा नहीं है, ये भी लाइक्रा टाइप में ही पूरा कपड़ा है, कंफर्टेबल है, घर में पहना सकते हैं या तो मतलब घर में तो इस तरह के कपड़े नहीं, बट कहीं आने जाने में पहना सकते हैं, कंफर्टेबल है, एकदम कड़क सा कपड़ा नहीं है। एंड जो जैकेट है इसके साथ अटैच है। पहले आपको अंदर की तरफ यहाँ पे शर्ट मिलेगी, ये शर्ट है ब्लैक कलर की। इसके बाद ऊपर से इसमें इस तरह से दो पल्ले टाइप में दिए हुए हैं जो यहाँ से अटैच हो जाएंगे। पहनने के बाद कैसा लगेगा वो तो आप ट्राई ऑन हॉल में साइड में देख लेंगे। और पीछे की तरफ ये जो है इसी तरह इसी कपड़े का बनाया हुआ, इसी मटेरियल का बनाया हुआ है, मतलब जो पीछे का पार्ट है, आगे का पार्ट है जो वो ब्लैक शर्ट से और इससे बनाया हुआ है, पीछे का पार्ट पूरा इसी तरह की मटेरियल से है। तो ये भी जो है वो खींचने वाला मटेरियल है, कंफर्टेबल है, कहने का मतलब है पहनने में। प्राइस के अकॉर्डिंग भी ये भी सही है, अगर कुछ सस्ता सा लेना है तो ले सकते हैं। बाकी ये है कि साढ़े तीन सौ चार सौ में आपको बाहर मार्केट में भी मिल जाएंगे, पर आइडिया नहीं है, यहाँ पे तो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली मिलते हैं, बट वैसे नहीं पता है कि कैसे मिलते हैं। तो आप बताइएगा कि इस तरह के क्लो जो मैं प्राइस शो कर रही हूँ वैसा क्या मेन मार्केट में या आपके यहाँ भी मार्केट में मिल जाते हैं क्लॉथ। तो ये इसका पेंट कुछ इस तरह से चेक वाला रिसीव होगा, जिस जिस मटेरियल की जैकेट बनाई गई है उसका दो पॉकेट भी मिलेंगे आपको। तो इसका लुक काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनाया हुआ है, जैसा ओरिजिनल जो है वो कोट पैंट जैकेट वाला पूरा ड्रेस रहता है उसी तरह से जो है वो पूरा पैटर्न बनाया हुआ है। एक और मैं दर्शित का यहाँ फ़ोटो लगाऊंगी जो उसने बर्थडे पे पहना था, कुछ इसी ब्लैक एंड ग्रे के कॉम्बिनेशन में ही था, बट वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली था, आ, मतलब बहुत ज़्यादा कॉस्टली था, बट उसी टाइप के ये पैटर्न में ये वाला है। तो जिन्हें अफोर्डेबल प्राइस में एक partywear dress चाहिए तो वो ये वाला ट्राई कर सकते हैं। इसके साथ एक बो भी दी हुई है सेम मटेरियल की, बट इसके साथ कोई भी लास्टिक नहीं आई थी तो मैंने इसमें पिन लगाया हुआ है, मैंने लगाया ये पिन, आप चाहें तो लास्टिक भी डाल सकते हैं छोटी सी। इसके बाद लास्ट जो क्लॉथ मटेरियल है उसका, सॉरी लास्ट जो ड्रेस है उसका पिक्चर यहाँ अटैच कर रही हूँ। वो भी एक Jacket pattern में है, कुछ इस तरह से है। इसमें भी I think आपको कलर ऑप्शन मिल जाएंगे। इसका मटेरियल अच्छा है बट मुझे पैटर्न उतना ज़्यादा पसंद नहीं आया तो मैं इसको रिटर्न ही करूँगी। कुछ इस तरह से है इसकी शर्ट। अंदर की तरफ जो है वो T-shirt टाइप में अटैच की हुई है वाइट कलर की, और उसी के साथ ऊपर की तरफ जैकेट अटैच किया गया है। मटेरियल अच्छा है, कंफर्टेबल है, बट मुझे कुछ रखना है, सारे तो नहीं रखूँगी ना मैं, तो उसके अकॉर्डिंग मुझे ये वाला मतलब मैं रिटर्न करने में डालूँगी। बट क्वालिटी अच्छी है, अगर किसी को पसंद आ रहा है तो आप ले सकते हैं। पीछे का भाग इसी का क्लॉथ का बनाया गया है जिस क्लॉथ की जैकेट है। आगे की तरफ बस ये जो है वो अटैच किया गया है T- shirt टाइप में स्टाइल। ये भी सुंदर लग रहा था पहनने के बाद।
एंड इसके पैंट की बात करते हैं तो आपको नेवी ब्लू कलर का पैंट मिलेगा। यहाँ पे इसमें छोटे छोटे पॉकेट लगाए गए हैं। यहाँ पे जैकेट वाला जो है वो क्लॉथ मटेरियल लगाया गया है ताकि मैचिंग लग सके कि ये उसी का पैंट है या pajama है। पॉकेट छोटे नहीं है ठीक ठाक पॉकेट है, कुछ छोटा छोटा बच्चे टॉयज़ रख सकते हैं। और पीछे की तरफ इस तरह से प्लेन है। तो इसका मटेरियल भी अगर आप देखेंगे ना तो थोड़ा सा लाइक्रा टाइप में है, पर ज़्यादा खींचने वाला नहीं है, बट कंफर्टेबल है ये भी। सभी में स्पेस ऑलमोस्ट इतना ही है, थोड़ा पजामे स्टाइल का ही है नीचे की तरफ। तो ये था last dress, six pair of dresses थी दर्शित की, जो कि अच्छी क्वालिटी में रिसीव हुई है। प्राइस के अकॉर्डिंग सभी की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, तो अगर आपको पसंद आता है तो आप ले सकते हैं। इसके अलावा जो अच्छी ड्रेस है अफोर्डेबल के हिसाब से, वो ये वाली ड्रेस मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी। अफोर्डेबल है, लुक काफ़ी ज़्यादा अच्छा निकल के आ रहा है, पहनने में भी कंफर्टेबल है। इसके बाद जो सेकंड मुझे पसंद आई, जो कि दर्शित ने पहन भी ली है, वो ये वाली मुझे पसंद आई। इसका क्लॉथ मटेरियल अच्छा है। मार्केट में भी जाते हैं तो इस तरह की ड्रेस एक बार में ही पसंद आ जाती है, क्योंकि कंफर्टेबल बहुत ज़्यादा रहती है और बच्चों के लिए सॉफ्ट कपड़े ही लेना चाहिए। तो ये वाली, और इसके बाद अगर थर्ड की बात करूं तो मुझे ये वाला ड्रेस जो है पेयर ऑफ ड्रेस काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। इसका कलर भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, पैटर्न भी अच्छा है, क्लॉथ मटेरियल भी अच्छा है। तो अब आप देख सकते हैं, अगर आपको अपने बच्चे के लिए कोई सा ड्रेस पसंद आ रहा है तो आप सबका आपको रिव्यू मिल चुका है, तो आप उसके अकॉर्डिंग अपना डिसीज़न ले सकते हैं। तो ये था एक मेरा छोटा सा वीडियो, आप लोगों को कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो आपके लोकल मार्केट में भी इनका प्राइस किस अकॉर्डिंग रहता है वो भी मुझे बता सकते हैं, ताकि मैं आगे के लिए ध्यान रखूं कि मुझे इस तरह के कपड़े ऑनलाइन और देखने चाहिए कि नहीं। तो इसके बाद अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe to my channel, bell icon को हिट ज़रूर कीजिएगा। और अब तक मेरे गिव अवे में पार्टिसिपेट नहीं किया है और वो वीडियो नहीं देखा है तो अब जाके आप मेरा वीडियो देख सकते हैं। अगर आपको ये kurti पसंद आ रही है, earrings पसंद आ रहे हैं तो इनका भी वीडियो मेरे चैनल पे मिल जाएगा, तो आप जाके देख सकते हैं। मेरे जो वीडियोस की प्लेलिस्ट भी बनी हुई है, उसका लिंक भी मैं यहाँ दे रही हूँ, तो आप वो प्लेलिस्ट में से भी जो ड्रेस अच्छी लग रही है या जो वीडियो देखना चाहते हैं आप देख सकते हैं। Thank you for watching this video.